तो अभी हम लोग करेंगे एक Mobile App का एक स्क्रीन। जैसे सपोज़ मुझे ये ऐड टू कार्ट जो स्क्रीन है वो मुझे बनाना है, तो इसके लिए सबसे पहले आपको जानना होगा कि आपको कौन से टाइप के मोबाइल के लिए बनाना है, क्योंकि हम लोग इंडस्ट्री में क्या करते हैं, एक हम लोग वेबसाइट बनाते हैं जो नॉर्मल कंप्यूटर स्क्रीन के लिए है या लैपटॉप के लिए है, एक हम लोग बनाते हैं आईपैड के लिए और एक हम लोग बनाते हैं ये छोटा मोबाइल के स्क्रीन के लिए। तो सपोज़ मैं यहाँ से आईफोन यूज़ कर रही हूँ, तो यहाँ मैं कर रही हूँ न्यू। अब यहाँ से देखिए डॉक्यूमेंट टाइप क्लिपबोर्ड, इसमें आपका कुछ ऑप्शन आएगा मोबाइल एंड ऐप डिज़ाइन। तो इसमें आपका कुछ ऑप्शंस है, तो आपको कौन से मोबाइल के लिए करना है वो आप यहाँ से डिसाइड कीजिए। मैं कर रही हूँ आईफोन एक्स। रेजोल्यूशन में थोड़ा इसका इंक्रीज़ कर देती हूँ और ये मेरा हो गया स्क्रीन। तो आप अगर चाहे तो आप इसके ऊपर एक कलर डाल दीजिए, ऐसे आपको अगर वाइट कलर डालना है तो फाइल फिल फोरग्राउंड कलर आप एक कलर इसमें डाल दीजिए, फिर सिलेक्ट डीसिलेक्ट। अच्छा, ये वाइट शायद नहीं है तो मैं यहाँ से वाइट कलर एक चूज़ कर लेती हूँ, कलर वाइट। तो ये जो का, ये जो ऑप्शन है, मतलब ये आपका बैटरी, फिर ये ब्लूटूथ, ये सब आपको नेट से मिल जाएगा। सो आप दे सकते हैं mobile, mobile battery icon PNG। अगर हम लोग PNG लेंगे तो हम लोगों को वो चीज़ बार-बार, मतलब उसका जो बैकग्राउंड है वो डिलीट करना नहीं होगा। तो देखिए ये सब आइकन्स है, आपको जो चाहिए वो आप यहाँ से ले सकते हैं। तो मैं यहाँ से सपोज़ ये बैटरी ले रही हूँ, फिर ये जो डॉट्स है वो आप खुद ही दे सकते हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं यहाँ से ये जो रेक्टेंगल टूल है वो मैं इधर डाल देती हूँ ऐसे। ये एक्चुअली आपका मोबाइल का जो टॉप पार्ट है ये उसका है, ये जो छोटा सा जो एरिया है वो। तो आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं, या आप एक काम कर सकते हैं कि वो जो आपका एरिया आएगा, मतलब जहाँ वो, अ, बैटरी और वो डेट्स, अ, आएंगे या टाइम, वो आप इतना छोटा आप कर लीजिए और उसका कलर आप अलग भी कुछ रख सकते हैं। तो सपोज़ ये मेरा वो एरिया है और मैं और एक एरिया इसमें डालती हूँ जिसमें मेरा वो नीचे का जो हेडर है मोबाइल का वो आएगा। मतलब मेरा जो वेबसाइट है जो अभी Mobile App की तरह आ, मतलब बिहेव करने लगेगा वो आएगा। तो ये मेरा हो गया ऊपर का। तो इसमें मैं एक स्ट्रोक भी डाल देती हूँ। तो यहाँ मुझे डालना है ये जो रेक्टेंगल वन है ये वाला ऊपर का। मैं एक ग्रुप बनाती हूँ, उसमें ये रेक्टेंगल डाल देती हूँ और मैं इसमें डालूँगी आपका जो वो जो आइकन मैंने अभी डाउनलोड किया वो आइकन मैं अभी डालूँगी इसमें। अभी देखिए आइकन का साइज़ काफ़ी बड़ा है तो इसको आप छोटा कीजिए। मैं हेडर को यहाँ मैं क्लोज़ कर देती हूँ और मैं दूसरा एक एक ग्रुप बनाती हूँ और इस पे मैं यहाँ लिख देती हूँ कार्ट। तो मैंने यहाँ लिख दिया कार्ट। अभी ये जो मेरा एरिया है तो इसको मैं थोड़ा सा और छोटा कर देती हूँ क्योंकि ये जो रेक्टेंगल है ये रेक्टेंगल मेरा काफ़ी बड़ा हो चुका है। अभी कार्ट में क्या होगा, सपोज आपके पास तीन ऑब्जेक्ट्स है, तीन प्रोडक्ट्स है, तो तीन प्रोडक्ट्स आपको ऐसे आएगा। तो आप एक प्रोडक्ट को पूरा बना लीजिए, फिर उसको आप कॉपी पेस्ट करके ही आप उसको यूज़ कर लीजिए। तो मैं एक ग्रुप बनाती हूँ, ग्रुप के अंदर मैं ये रेक्टेंगल टूल लेती हूँ और सबसे पहले मैं ऐसा एक एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेती हूँ जो मेरा प्रोडक्ट इस पे आएगा। अब देखिए ये है मेरा कुर्ती का डिस्क्रिप्शन, ये मैं यहाँ टाइप कर देती हूँ और ये थोड़ा सा टेक्स्ट है वो मैं यहाँ से डाल देती हूँ, या आप ये टेक्स्ट भी डाल सकते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, मैं यहाँ अभी मैं ना ये जो मेरा फॉन्ट है वो काफ़ी बड़ा है तो इसको मैं अभी ठीक कर लेती हूँ। सपोज़ आपका जो लोगो है, ये जो लोगो का कलर था मुझे वही कलर यूज़ करना है। ये देखिए ये मेरा हो गया फॉन्ट, ठीक है, और ये है प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन। अगर बहुत ज़्यादा आपका आपको ये टेक्स्ट लग रहा है तो आप यहाँ से ये ये वाला जो पार्ट है इसको आप डिलीट कर दीजिए ऐसे। तो आर और आप यहाँ से थोड़ा सा लाइन हाइट को इंक्रीज कीजिए तो ये आपका हो गया टेक्स्ट। अभी ये जो प्रोडक्ट का रिव्यू है वो आ, मुझे अभी डालना है रिव्यू स्टार पीएनजी। ये देखिए आपको काफ़ी सारा ऐसे स्टार्स मिल जाएगा, आइकन्स, या आप कर सकते हैं आइकन्स, वो फॉन्ट ऑसम में भी आपको मिल जाएगा। या आपको अगर वो रिव्यू स्टार यहाँ से लेना है वो भी आप ले सकते हैं। ये वाला, ये आपका एक प्रॉब्लम है, ये जो इमेज है वो आपका पीएनजी इमेज नहीं है, तो आपको उस इमेज को पीएनजी में कन्वर्ट करना होगा। ये मतलब लिखा हुआ है कि ये पीएनजी है बट ये एक्चुअली पीएनजी नहीं है।
तो मैं उस इमेज को यहाँ लेके आती हूँ। अब देखिए ये अगर पीएनजी है तो बहुत ही अच्छा है, तो मैं इसको यहाँ कॉपी कर लेती हूँ। नहीं देखिए ये पीएनजी नहीं है, तो मैं क्या करूँगी, इसको मैं डिलीट करना है मुझे बैकग्राउंड को। अभी या मैं यहाँ से ये जो इरेजर टूल है, आप इरेजर टूल से इसको डिलीट कर दीजिए। और इसको कहाँ प्लेस करना है, उसको जो प्राइस है उसके नीचे आपको ऐसे उसको डालना है। सेव। और मुझे क्या करना है कि मैंने एक प्रोडक्ट लिया कि दो प्रोडक्ट लिया, ये जो ऑप्शन है वो मुझे यहाँ करना है। न्यू ग्रुप बनाती हूँ और यहाँ से ये जो राउंडेड एज है इसमें सपोज मैं लेती हूँ टू, ऐसे मैं एक एरिया को डिफाइन कर लेती हूँ, ऐसे एकदम पतला। और इसमें वन टू आपको जैसा मतलब चाहिए। आप text टूल को सिलेक्ट कीजिए, text को यहाँ सिलेक्ट कीजिए, माइनस वन और आप टाइप कीजिए यहाँ प्लस, और इसको आप यहाँ लेके आइए। और ये जो आपका गैपिंग है फॉन्ट के, ऐसे करके मैं मैनुअली मैं ये गैप को मैं इंक्रीज कर रही हूँ। और ये जो माइनस साइन है, अगर ये ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है तो आप एक काम कर सकते हैं, तो आप देखिए कि कौन से फॉन्ट में आपको बहुत अच्छे से ये जो माइनस साइन है वो आपको बहुत अच्छे से मिल जाएगा। तो मैं यहाँ जाती हूँ, ये जो लाइन टूल है, और यहाँ मैं थोड़ा सा बड़ा एक लाइन डालती हूँ। Fill colour none, stroke colour मैं डाल रही हूँ और स्ट्रोक थोड़ा सा पतला। ये मेरा हो गया ये प्रोडक्ट। मूव टूल से मैं इस इमेज को ड्रैग करके मैं यहाँ लेके आती हूँ, ठीक है। फिर से मैं इसको लिंक, ये मेरा हो गया फर्स्ट इमेज। तो ये आपका फर्स्ट ग्रुप है जिसके अंदर आपका एंटायर जो इमेज है सब है, मतलब एक सेट। फिर आपका आ जाएगा सेकेंड ग्रुप। तो आप एक काम भी कर सकते हैं कि इस ग्रुप के अंदर ही, ये जो ग्रुप फाइव है, आप ऐसा एक लाइन भी आप ड्रॉ कर दीजिए ताकि आपको पता चल जाएगा कि ये मेरा सेग्रीगेशन है। तो ग्रुप फोर को आप कॉपी कीजिए, ये देखिए ग्रुप फोर और ये आपका है ग्रुप फाइव। फिर आपका क्या है नीचे, सब टोटल कंफर्म ऑर्डर, ये आपको करना है। तो मैं क्या कर रही हूँ, ये जो लास्ट प्रोडक्ट है इसको मैं नहीं डाल रही हूँ, ठीक है। इसके जगह मुझे सब टोटल और फिर प्रोडक्ट वो डालना है। तो मैं ग्रुप बनाती हूँ, तो मुझे ये सब टोटल का एक सेक्शन डालना है।
सेम टाइप के का एक मैं ऐसे लाइन डाल देती हूँ। आप अगर चाहे तो ये लाइन इस कलर में भी डाल सकते हैं इधर, और नहीं तो आप ये जो कलर है आप उसमें भी डाल सकते हैं। बट ये क्या है, ये फिल कलर है, इसलिए ना ये ऐसा डार्क हो रहा है, तो मैं इसमें स्ट्रोक डालती हूँ, ठीक है। और स्ट्रोक कलर भी आपको अगर लाइट करना है तो स्ट्रोक का आप साइज़ जो है वो आप लाइट मतलब कम कर दीजिए तो वो लाइट हो जाएगा। तो यहाँ मैं क्या लिखूँगी, सब टोटल। तो यहाँ मैं लिख रही हूँ सब टोटल। सब टोटल मुझे कैपिटल में चाहिए क्योंकि सब टोटल बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ मैं लिख रही हूँ, ये कैपिटल कर दीजिए, फॉन्ट साइज़ टी, और आप यहाँ से फॉन्ट साइज़ को आप ठीक कर लीजिए। तो मैं यहाँ करती हूँ टी, मतलब टेक्स्ट टूल। लाइट नहीं, मुझे बोल्ड चाहिए, सेमी बोल्ड भी नहीं, अभी मुझे फॉन्ट साइज़ बोल्ड चाहिए। और जितना आपका फॉन्ट साइज़ है वो आप यहाँ डाल दीजिए। तो सब टोटल ये है मेरे सब टोटल, इधर मैं डाल देती हूँ। और आप फॉन्ट जो है आ, मतलब फॉन्ट का जो सॉरी जो आपका टोटल है, जो आपका टोटल है वो आप यहाँ डालिए। सपोज रुपीस जितना भी आपका है वो आप कैलकुलेट करके यहाँ आप डाल दीजिए। सपोज मेरा हुआ है ट्वेंटी वन हंड्रेड। तो देखिए ये मेरा काफ़ी मतलब बोल्ड है। फिर आप कीजिए कंफर्म ऑर्डर। आपको जैसा बटन चाहिए आप कीजिए, बट ये जो बटन है वो आपका थोड़ा सा ज़्यादा बोल्ड होना चाहिए। फिर आप कीजिए कंफर्म ऑर्डर, कंफर्म ऑर्डर, और इसको आप यहाँ लेके आइए। टेक्स्ट कलर आप दीजिए वाइट, और ये जो फॉन्ट है ये फॉन्ट का साइज आप इंक्रीज कर दीजिए ऐसे। ये आपका हो गया एक मोबाइल का पेज। इसमें अगर आपको कुछ और चेंजेस करना है तो वो आप कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। बट आप जब मतलब Photoshop में आप ऐसे जो मोबाइल के स्क्रीन से जैसे सबको पता चलेगा कि हाँ आपका जो पेज है वो ऐसा बनेगा, वो आप मोबाइल में ऐसे बना सकते हैं। तो आप एक एक वेबसाइट को आप पहले एक लैपटॉप के साइज़ में बनाइए, फिर आप मोबाइल के साइज़ में बनाइए, Mobile App के लिए। ये है Mobile App. तो हर स्क्रीन हम लोग ऐसे बनाते हैं, लॉगिन स्क्रीन से लेके एंड तक हम लोग सब कुछ ऐसे क्रिएट करते हैं Photoshop में।